गुड मॉरिंग इंडिया दोस्तो नमस्कार दोस्तो आज की कहानी काफे इंट्रेस्टिंग है और थोड़ी थोड़ी कॉमेडी भी ये कहानी आपको चुरूर पसंद आगी तो जल्दी से चलो मैं आपको शुनाती हूँ कहानी आप जल्दी से यह फोन या हेड़फोन का उप कहानी इस कहानी का नाम है मैं आणरी तो वो खिलारी चलो आप जल्दी से इन्हें आँखो को बंद कर लो ताकि यह कहानी आपको और भी दियालिस्टिक लगे और मैं आपको इस कहानी को सुनाती हूँ दोस्तो यह कहानी रागव की है रागव कहता है यह मेरी जिंदगी की जो सच में मेरे साथ लाइफ में ऐसा होगा मैंने कभी नहीं सोचा था सायद मुझे तो कभी-कभी लगता है दुनिया में मैं इकलौता है का इंसान हूं जिसके साथ यह सब कुछ हुआ है अब क्या तो चलिए पताता हूं दोस्तों मैं मेडल क्लास फैमली से दिलांग करता मेरे घर पर मैं मम्मी पापा रहते हैं मेरी एक बड़ी दीदी है जिनका साधी हो गया है वो अपने ससुलाल में रहती है कुल मिलाकर मैं घर पर अकेला हूं कभी-कभी बोर पर जाता हूं तो ऐसे में मेरे घर के बगल में मेरे कुछ मतलब दोस्त जैसे हो गया जो मेरे से बड़े नहीं है लग लग बड़े ऐसे तो उन लोग के साथ टायम स्पेंट कर लेता हूं यहां पर मेरे परोष में भाबी ही रहती है वो अकसर मेरे साथ बहुत सी बात चीत करती है उनके पती कामकाजी इंसान है और अकसर घर से बहार रहते हैं इस वज़े से वह काफी जो अदाएं हैं वो खवी निराली है मतलब मतलब कि वो हमेशा जब भी उनसे बाते करती है बहुत हासस के बात करती है वो थोड़ा खुले वीचारों की है दोस्तों उस दिन से पहले मतलब इन सब चीजों के बावजूद मेरे दिल में उनके लिए ऐसा कुछ भी भावना जिससे कि उन्हें बुरा लगे मैं बहुत ही सिंपल लगा था और उन्हें बस नौर्मल नजरों से देखता था मेरे दिल में उनके लिए कुछ भी बुरा नहीं था क्योंकि मैं मुझे ऐसा लगता था कि जब मेरी कोई गल्फरेंड बनेगी तो मैं उसके साथ लाइप में भुस रहोंगा या जब मेरी साथी होगी एक दिन की भात है भाबी आई मेरे घर तो अचानक से बोला अरे रागव जी क्या कर रहे हैं मैंने का खुछ नहीं बस तुनों ने कहा कि अच्छा मैंने का आप कब आई तो नहीं का अरे क्या बताओं आप तो मेरे पर ध्यान नही लेकिन आप यह सब में ध्यानी देरते कि मैं कब आई कब नहीं आई मैंने खा अच्छा दोस्तों उनका बोलने का मतलब कुछ अलग था जो मैं अच्छी तरीके से समझतो रहा था लेकिन उनसे कुछ कहने रहा था ऐसे ही समय गुज़रते गुज़रते कुछ दिन और अच्छी गा ममी ने मुझे कहा कि बेटा जाओ तो रहा उनके घर उनको कुछ काम है क्योंकि उनके पती अक्सर नहीं रहते कुछ सामान लाना होता तो वह हमें ही बताती इसलिए मेरी ममी ऐसा कही दोस्तों उस दिन के बात की बात है उस दिन तो मैं उनके घर गया तो पता कि वो बिमार थी उनके लिए कुछ दवाई लाना था मैंने दवाई बोला तो ऐसा ऐसा वो दवाई बोली मतला क्या ही बता हूं लेटीज प्रॉब्लम की उनके रभा चाहिए थी अब इस बात के बाद मैंने उस दिल कुछ नहीं बोला और फिर मैं आगे निकल गी दोस्तों म मुझे बस जाना है और मैं वहां से निकल गया दोस्तों मुझे बहुत जादा सर्म आरे थी इतना कि मैं उनसे नजरे नहीं मिला पा रहा था उसके बाद दोस्तों बीच जाने के बाद एक बार की बात है उस दिन उनके पती हमारे घर आये थे और बोले थे कि आज मेहा को स्कूल से लेकर आया दरवाजा नॉक किया तो भावी नाइट सूट में थी मतलब वो जो गाउंड होता है लड़किया बहनती है वो पहनी भी थी उनके बाल खुले वे थे और उसने कहा क्या हुआ कहां खो गए मैंने कहा कुछ नहीं कुछ नहीं तो उसने कहा बैठो बैठ मैंने जैसे ही लोग खुला उनके फोन पेक ऐसी उनकी तस्वीर लगी थी मैं आपको क्या बता हूं यह भावी की तस्वीर थी लेकिन बहुत ही अलग किसम की मतलब आप समझ रहो ना मुझे बोलने में भी खराब लग रहे तो उस तस्वीर को देखकर जैसे ही भावी मेरे सब तो चलता है ऐसा कह गर मेरे पास हा रही थी दोस्तों और मुझसे बहुत अजीव लग रहा था मैं वहां से चला गया उसके बाद मैं उनसे नजरे नहीं मिला पा रहा था मैं बार बार उनके पास से हर जाता मतलब उनका घर भी नहीं जाता वो अपने बेटे को भी एक मैं फिर भी नहीं गया उसके बाद की बात है दोस्तों उसके बाद चार पास दिन बीच जाने के बाद वो एक दिन मेरे घर पर मम्मी को बोली कि रागव क्यों नहीं आ रहा है तो मेरी मम्मी ने बोला पता नहीं तो तो उसने कहा रागव को भेज दीजेगा ना मेरे घर का बल्ब खड़ाब हो गया है मेरी मम्मी ने आकर मुझे कहा कि एक बार भावी के घर चला रहा है और आज कल तो जाता क्यों नहीं है उन्हें कुछ कुछ दिक्कत हो सकती है तो एक बार चला जा मैंने इस पर कहा ठीक है मैं चला जाओंगा साम को मैं उनके घर गया मुझे थोड लाइठ यह जो बल्व हैथ ना यह बल्ब खड़ा वो गया है तो मैंने कहा चीयर लाकर दीजे में बहूत सर्माराद घो कि तुम सर्मा क्यों रहे हो बाबू यह बताओ ने का dan kella कर चार। तब ही मतलब दोस्तों उश स cafर पैन क्या थी मैं बहुत ज्यादा आप सुमझ सक् तो का भाबी बोल रही थी नहीं क्या ही रिकत है बहुत चाहिए होगा तो मैं तुमारी मनद कर दूंगी यहीं पर रहती हो तो किर जाओ अंकमफटेबल हो रहा था यह सब चीजे मेरे साथ पहली बार हो रही थी इसलिए मैं बहुत जादा अंकमफटेबल था तभी उन्होंने मतलब मेरा पैर गिसका और मैं गिरिया दोस्तों जैसे ही मैं गिरा वहां पर भावी ने मुझे पकड़ा और कमरे पे ले लिए मैं ठीक सामने से मैं मतलब मेरे साथ यह सब कुछ अपने मर्ची से नहीं हो रहा था मैं काफी जादा अंकमफटेबल था लेकिन सब कुछ अच्छा लगने लगा और उसके बाद जब भाईया जी नहीं रहते तो मैं अकसर भावी के पास आया कर था फिर तो आप समझ रहो मुझे भ बहुत ही पसंदार तो जरा बचके रहेगा ऐसे लोगों से सेफ रहेगा सावधान रहेगा वीडियो पसंदाए तो लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ने बाबा मैं मिलती हूं आप से फिर एक नए वीडियो में के इंट्रस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई ठेक कियर बाई